दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ google pay transaction history को कैसे डिलीट किया जाता है। तो सबसे पहले google pay transaction history को डिलीट करने के लिए Google Pay को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे प्रोफाइल पे, कोने वाले ऑप्शन पे। तो अपने प्रोफाइल पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद देखिए फर्स्ट ऑप्शन पे है डाटा एंड पर्सनलाइजेशन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं गूगल अकाउंट, तो यहाँ पे आपको गूगल अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गूगल अकाउंट पे क्लिक करेंगे डायरेक्ट आपका क्रोम ब्राउज़र पे लेके जाएगा। तो जो भी आपका Google Pay अकाउंट जिस भी मेल से बना है वही ईमेल जो है गूगल क्रोम में लॉगिन होना चाहिए, तभी यह काम करेगा। तो चलिए इस पेज को ऊपर कर लेते हैं। तो जो भी आप ट्रांजैक्शन किए होंगे सारा ट्रांजैक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो डिलीट करने के लिए इनमें से कोई भी आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये जो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप देख रहे हैं इसके साइड में देखिए क्रॉस का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो ये देखिए, अ, डिलीटिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको पूरा ही गूगल ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिलीट करना है तो यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑल टाइम डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका जितने भी Google Pay से ट्रांजैक्शन हुए हैं ऑल टाइम में अभी तक सभी डिलीट हो जाएंगे। तो चलिए डिलीट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करके सभी यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि डिलीट हुआ है या नहीं। तो चलिए इस पेज को ऊपर कर लेते हैं। तो इस पेज को जैसे ही ऊपर करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री मेरा जो है डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से आप भी Google Pay का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं।